हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में जिसका नाम है General Knowledge of Uttarakhand. हम districts कर रहे थे और आज हम अल्मोड़ा का पार्ट टू करेंगे। स्टार्ट करते हैं। वाटरफॉल्स की बात करें तो अल्मोड़ा में दो इंपॉर्टेंट वाटरफॉल्स हैं, रुद्रधारी और ढोकाने। रुद्रधारी वाटरफॉल कौसानी अल्मोड़ा रोड में है और ढोकाने वाटरफॉल सुयालबाड़ी अल्मोड़ा में है। ढोकाने वाटरफॉल नैनीताल अल्मोड़ा के बीच में आता है तो ये नैनीताल का भी एक इम्पॉर्टेंट वाटरफॉल है। माउंटेन पीक्स की बात करें तो हरिया और रानी माउंटेन है अल्मोड़ा में और भटकोट माउंटेन रेंज मतलब पर्वत श्रृंखला है अल्मोड़ा में। झांडीधार पीक बिनसर अल्मोड़ा में है। रिवर्स की बात करें तो सुयाल रिवर है जो कि ट्रिब्यूटरी है कोसी की और सुयाल रिवर के ही बैंक में है लखू उड्यार, इसके तट पर लखू उड्यार है। लखू उड्यार अपने प्री हिस्टोरिक पेंटिंग्स के लिए बहुत फेमस है। कोसी की बात करें तो कोसी ट्रिब्यूटरी है रामगंगा की और ये शिप्रा नदी में मिलती है खैरना में। सोमेश्वर जो कि कोसी और साई नदी के तट पर बसा है, उसे धान का कटोरा या बाउल ऑफ राइस भी कहा जाता है। गगास और बीनो रिवर जो कि लोकल लेवल इकोनॉमी को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, ये रिवर्स रामगंगा से मिलती हैं भिकिया सैंड में। ये रिवर्स स्प्रिंग फेड है, मतलब जो झरने होते हैं उनसे रिवर बनती है। पनार की बात करें तो ये बॉर्डर बॉर्डर बनाता है अल्मोड़ा, चंपावत और पिथौरागढ़ का और पनार मिलता है सरयू से राम रामेश्वर में। पनार की ट्रिब्यूटरीज हैं सिमगाड़ और गडगिल, सॉरी गाड़गिल। <clears throat> रामगंगा का ओरिजिन है दूधातोली हिल पौड़ी गढ़वाल। पनार का origin Marnaula range south east Almora और गगास का ओरिजिन पांडुखोली पांडुखोली है, वहाँ के जंगल हैं जो अल्मोड़ा में है। तो एक बार ओरिजिन फिर से देखते हैं। रामगंगा का ओरिजिन दूधातोली हिल पौड़ी गढ़वाल में है। रामगंगा की ट्रिब्यूटरी है कोसी और कोसी की ट्रिब्यूटरी है सुयाल। नेक्स्ट वैलीज देखते हैं। कोरोमंडल अल्मोड़ा में है, सोमेश्वर अल्मोड़ा में है कोसी के पास, सिमलखेत अल्मोड़ा में है, पनार और मनान भी अल्मोड़ा में है। मिनरल वेल्थ की बात करें तो अल्मोड़ा ही एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर चांदी मिलती है। झिरौली में कॉपर, तांबा और मैग्नेसाइट मिलता है। रई और चैना पानी में लेड मतलब सीसा मिलता है और दाना पानी और चुखुटिया में लाइम मतलब चूना मिलता है। इंडस्ट्रीज की बात करें तो जो major industries economy, domestic economy को बूस्ट करती हैं वो इस प्रकार हैं। इंडियन मेडिसिन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड जो कि मोहान एक जगह है अल्मोड़ा में।
Indian Institute of Ayurveda for Drugs and Research Tarikhet में, कोऑपरेटिव ड्रग्स फैक्ट्री रानीखेत अल्मोड़ा में। अल्मोड़ा को ताम्र नगरी कहते हैं because of its copper products. और अल्मोड़ा में फ्लावर एंटरप्राइज मतलब फूलों का उद्योग कहाँ पर है? बाड़ेछीना में। दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, पांडुखोली केव जिसे त्रयंबक केव कहते हैं वो द्वाराहाट अल्मोड़ा में है। और बिनसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 1988 में जो बनी थी वो 47 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में है और ये भी अल्मोड़ा में है। और इसका जो हार्ट है मतलब इसके जो मिडिल में है, इस एरिया, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो मिडिल एरिया है वो ज़ीरो पॉइंट है। ज़ीरो पॉइंट मतलब एक ऐसा पॉइंट जिससे आप 360 डिग्री व्यू ले सकते हैं। नेक्स्ट, एजुकेशन, लैंग्वेज और न्यूज़पेपर्स की बात करें तो सबसे पहले रैमसे कॉलेज खुला था अल्मोड़ा में 1871 में और ये ब्रिटिश कमिश्नर हेनरी रैमसे के नाम से खुला था। अल्मोड़ा अखबार भी 1871 में आया और ये 1918 में बंद हो गया था। 1918 में स्टार्ट हुआ शक्ति न्यूज़पेपर। अभी अल्मोड़ा से कौन-कौन से न्यूज़पेपर्स निकलते हैं? शक्ति न्यूज़पेपर, हिलांस न्यूज़पेपर, पूर्वासी और कुमाऊं की आवाज़। और जो बद्रीनाथ समाचार पत्र है वो रानीखेत से निकलता है। लैंग्वेजेस की बात करें तो दनपुरिया लैंग्वेज अल्मोड़ा में बोली जाती है, पछाई लैंग्वेज पाली पछाऊ एरिया अल्मोड़ा में बोली जाती है और खसपर्जिया लैंग्वेज बारामंडल परगना अल्मोड़ा में बोली जाती है। परगना मतलब सब डिविजन्स। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब लोगों के वेलफेयर के लिए क्या-क्या बिल्डिंग्स या क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं। 1920 में गगास रिवर में गोल्फ कोर्स खोला गया था। उपट गोल्फ कोर्स रानीखेत में है जो कि एक बहुत अच्छा टूरिस्ट अट्रैक्शन भी है। मोहन जोशी पार्क अल्मोड़ा में है। H N B Hemvati Nandan Bahuguna stadium भी अल्मोड़ा में है। हिल मोटर ट्रांसपोर्ट 1920 में खोला गया था और इसके संस्थापक कौन थे? Lalita Prasad Tamta. Eight storey parking vehicles के लिए, गाड़ियों के लिए अल्मोड़ा में बनाई गई है और 1927 में विमेन हॉस्पिटल, महिला अस्पताल खोला गया था अल्मोड़ा में। नेक्स्ट, टेम्पल्स की बात करते हैं। टेम्पल्स क्योंकि उत्तराखंड देवभूमि कहा जाता है तो यहाँ पर टेम्पल्स काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। जो बहुत कॉमन टेम्पल्स हैं अल्मोड़ा के वो हैं नंदा देवी टेम्पल, चितई गोलू देवता टेम्पल, गणनाथ शिव टेम्पल, ये एक केव टेम्पल है। भैरव का टेम्पल, आठ टेम्पल्स ऐसे अल्मोड़ा में है। बानड़ी देवी, शीतला देवी अल्मोड़ा में है। गंगनाथ का टेम गंगनाथ का टेम्पल नहीं है बट इनको पूजा जाता है अल्मोड़ा में। ये चंद राजाओं के राजकुमार थे। त्रिपुरा देवी मंदिर भी नंदा देवी मंदिर के पास ही है। मनीला देवी पूजी जाती है सल्ट क्षेत्र में अल्मोड़ा के। जागेश्वर मंदिर जो कि शिव का बहुत बड़ा टेम्पल है।
वहाँ 124 टेंपल ग्रुप्स हैं छोटे छोटे और ये कत्यूरी राजाओं द्वारा बनाए गए थे सेवन से फोर्टीन सेंचुरी के बीच में। दूनागिरी टेंपल की बात करें तो ये भी कत्यूरी रूलर्स ने ही बनाया था और कौन से कत्यूरी रूलर ने बनाया था? सुधार देव ने। ऊटेश्वर टेंपल की बात करें तो ये टेंपल लमगड़ा में है और यहाँ पर इलेवन छोटे टेम्पल्स के ग्रुप हैं। अष्टमहल दुर्ग भी अल्मोड़ा में है और इसके बीचों बीच एक रामशिला मंदिर बनवाया था रूपचंद ने। कसार देवी टेंपल जो कि बहुत अच्छा टूरिस्ट अट्रैक्शन है, ये अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के लिए जाना जाता है। बोलते हैं कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बहुत स्ट्रॉन्ग है, जिस वजह से लोग अच्छे से मेडिटेशन कर पाते हैं और यहाँ पर 1980 में विवेकानंद ने भी विज़िट किया था और अपना मेडिटेशन कंप्लीट किया था। ये इसका नाम है क्रैंक्स रिज भी है और इसे हिप्पी हिल भी कहा जाता है। क्रैंक्स रिज, हिप्पी हिल और ये वैन एलन रेडिएशन बेल्ट के अंडर आता है। बिनसर महादेव या बिंदेश्वर टेंपल भी बहुत फ़ेमस टेंपल है और ये भी एक मेजर टूरिस्ट टूरिस्ट अट्रैक्शन है। कटारमल सूर्य टेंपल की बात करें तो ये सूर्य टेंपल अल्मोड़े का एकमात्र सूर्य टेंपल है, जो कि उत्तराखंड स्टाइल में बना था और ये जाट गंगा नदी के किनारे है। इसे कत्यूरी किंग कटार मल्ला ने बनाया था। विभांडेश्वर टेंपल की बात करें तो ये द्वाराहाट में है। यहाँ वैशाख में या फिर विषुवत संक्रांति, जिस दिन हिंदू न्यू ईयर होता है, यहाँ पर एक मेला लगता है जिसका नाम स्यालदे बिखौती मेला है और इस टेंपल को उत्तर का काशी भी कहा जाता है। अगर कोई और भी टेम्पल्स होंगे तो वो बाद में ऐड कर दिए जाएँगे। अब हम थोड़ी सी चीज़ देखते हैं सूर्य मंदिर कटारमल के बारे में। इसे बड़ा आदित्य कहते हैं और इसका मुख पूर्व की तरफ़ है और इसे कत्यूरी नरेश कटारमल ने निर्माण किया था इसका और इसमें छोटे विभिन्न समूहों में लगभग 45 छोटे बड़े मंदिर हैं। जो इसका मुख्य मंदिर है उसकी संरचना त्रिरथ है, जो कि वर्गाकार गर्भगृह के साथ नगर शैली, नगर स्टाइल में, नागर स्टाइल में बनाई गई है। और इसका जो अंतराल है और उसमें जो दोनों मंडप हैं वो बाद में निर्मित किए गए, पहले इसका गर्भगृह बन गया था। ये वास्तु के अनुसार बनाई गई है एवं स्तंभों पर उत्कीर्ण अभिलेखों अभिलेखों के आधार पर मंदिर की तिथि तेरहवीं शती ईस्वी रखी जा सकती है। तो ये थर्टीन सेंचुरी बीसी में बनाई गई थी और गर्भगृह का प्रवेश द्वार उत्कीर्णित काष्ठ द्वारा निर्मित था, जो वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली का की दीर्घा में प्रदर्शित है। इसका मतलब है कि जो भी, जो इसका गर्भगृह का गेट है, वो इतनी अच्छी तरह वुड वुड में नक्काशी, वुडन गेट है और उसमें नक्काशी करी गई है, तो उसको प्रिजर्व करने के लिए नेशनल म्यूजियम नई दिल्ली में रखा गया है। So this is it, part three जल्दी आएगा। Thank you so much.